नमस्कार मित्रों, मैं doctor Anand Jayant Kale, consultant plastic surgeon और डायरेक्टर LakeCity Hospital, फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। आज हम बात करेंगे accessory breast tissue in axilla, मतलब बगल में ब्रेस्ट से मिलता जुलता एक swelling या सूजन आ जाती है, उसको कॉस्मेटिक रीज़न से हमको ठीक करने की ज़रूरत पड़ती है। ये एक्सेसरी ब्रेस्ट टिश्यू दोनों तरफ axilla में, बगल में पोस्ट pregnancy डेवलप हो जाता है। प्रसव हो जाने के बाद कई बार महिलाओं को ये देखा जाता है कि उस जगह पर सूजन बढ़ गई है। कई बार ये बहुत पहले 14-15 साल की उम्र में भी डेवलप हो जाता है। तो इसको हमको प्योर कॉस्मेटिक रीज़न से, सिर्फ सौंदर्य संबंधी प्रॉब्लम की वजह से ऑपरेशन करके निकालना पड़ता है। इसका रीज़न हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में हमको अभी मालूम नहीं है, लेकिन इसका ऑपरेशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये दिखने में भद्दा दिखता है और इसको हमको प्रेजेंटेबल एरिया में होने की वजह से निकालने की आवश्यकता पड़ती है। एक्सेसरी ब्रेस्ट टिश्यू को निकालने के लिए दो प्रकार के ऑपरेशन होते हैं। एक होता है जिसमें हम उसको सर्जिकली निकाल देते हैं, सिर्फ चीरा लगा के, एक लंबा चीरा आता है और उसके बाद ऑपरेशन के अगले दिन मरीज छुट्टी हो जाता है। दूसरा तरीका होता है जिसमें हम नली के माध्यम से लाइपोसक्शन के द्वारा फैट निकाल देते हैं और जो बचा हुआ ग्लैंड टिश्यू रहता है उसको एक छोटे चीरे से निकालते हैं। एडवांटेज ये होता है कि लंबा चीरा नहीं आता और रिकवरी भी फास्ट होती है। तो ये दो तरीके होते हैं, दोनों ही तरीके अच्छे होते हैं। किसी किसी को स्कार लंबा नहीं चाहिए होता तो वो लाइपोसक्शन विद ग्लैंड एक्सीजन करवा सकता है, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हम जो मैनुअल टेक्निक से करते हैं जिसमें लंबा चीरा आता है उसमें किसी भी तरह से पेशेंट को कोई लंबे समय में परेशानी होती है, एक्सेप्ट जो उसका जो कॉस्मेटिक स्कार होता है वो बेटर आता है अगर हम लाइपोसक्शन का इस्तेमाल करते हैं। ये एक्सेसरी ब्रेस्ट टिश्यू का इंसिडेंस पहले इतना नहीं था, आजकल ये बढ़ता जा रहा है। रीज़न हमको भी नहीं मालूम, लेकिन इसके पेशेंट्स बहुत आते हैं और उसका सिंपल ट्रीटमेंट होता है सर्जरी के द्वारा। पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। वही कॉमन कॉम्प्लिकेशंस जैसे कि वो घाव पक सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, टाँके खुल सकते हैं। बाकी इसके अलावा स्पेसिफिकली और किसी भी तरह का कोई और कॉम्प्लिकेशन होने की गुंजाइश नहीं होती है। फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। नमस्कार।